जो भी इस तरह के जो सम्मेलन होते हैं ये एक तरह से अपने मित्तिस से जुड़ने के जो लगाव होता है वो एक इमोशनल फिलिंग्स होती है और से अभी तक का जो हमारा अनभव है वो बहुत अच्छा रहा है अगर हम देखे करगिल युद्दू के बाद और जिस तरह से भारत के उपर आर्थिक पर्तिबंद लगा दिये गए थे और स्रदेह अटल जी ने परवासी भारतियों से अपील की थी उस समय और आप यह देखे कि तमाम पर्तिबंदों के बाबजूद भारत की अर्थ विवस्ता को समालने में परवासीों का एक बड़ा भारी योगदान रहा और इसलिए जहां यह अपने जड़ों से जुड़े रहने का माध्यम बनता है वहीं तमाम तरह कि जो सयोग होते हैं अंतराश्ट रस्तर पर उसकी भी उसमें भी भूमिका निभाते हैं और कई बार जो नितिगत और या कहें कि जो विदेश निति हैं हमारी उसमें भी सयोगी साबित होते हैं